आज मैं आपको एकदम अनोखी साधना देने जा रहा हूं। आपने भानुमति का नाम तो जरूर सुना ही होगा, तो आज मैं आपको भानुमति का एक शक्तिशाली मंत्र साधना देने जा रहा हूं। हो सकता है आप इसे जादूगरनी के रूप में जानते हो। वैसे तो ये एक जादूगरनी ही थी, एक ऐसी जादूगरनी जिसके पास समस्त प्रकार की तंत्र शक्ति थी और ये निश्चित है कि ये आपके सभी कार्य को शीघ्रता से पूर्ण करती है। ये अत्यंत शक्ति संपन्न जादूगरनी मानी जाती है। ये आपके सभी प्रकार के अच्छे बुरे कार्य शीघ्रता से पूर्ण करती है और साथ ही ये मात्र एक रात में सिद्ध हो जाती है। एक रात भी नहीं, मात्र एक से डेढ़ घंटे में ही सिद्ध हो जाती है। बस इतने समय में ही ये सिद्ध होकर के आपके कार्य की सिद्धि निश्चित तौर पर करती है। अब चाहे आप इससे शुभ या अशुभ, अच्छे हो या बुरे, किसी का हित करना हो या अहित करना हो, आप सभी तरह के कार्य करा सकते हैं। जय श्री राम। प्रिय श्रोताओं, Manifest TrendSpot के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। यदि आज आप यहाँ हैं तो इसका मतलब है कि आप प्राचीन ज्ञान की आकर्षक दुनिया में मेरे साथ चलने के लिए तैयार हैं। प्राचीन अनुष्ठानों और प्रथाओं की रहस्यमय और अक्सर गलत समझी जाने वाली दुनिया की यात्रा में आपका स्वागत है। तो आज हम भानुमति के एक मंत्र प्रयोग के विषय में बात कर रहे हैं कि किस प्रकार से इस मंत्र को सिद्ध करना है और किस प्रकार से इस मंत्र का आप प्रयोग कर सकते हैं। ये मंत्र साधना अत्यंत सरल रूप से सिद्ध हो जाती है। अब इसे किस प्रकार से सिद्ध करना है, कैसे सिद्ध करना है, किस दिन सिद्ध करना है और किस सामग्री की आवश्यकता होगी, आज की इस वीडियो में ये सब जानकारी हम प्राप्त करने वाले हैं। तो जानने के लिए मेरे साथ बने रहें और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं इस चैनल पर सेल्फ डेवलपमेंट, मंत्र और साधनाओं से संबंधित एपिसोड लाता हूं जो आपके जीवन को एक सही दिशा दे सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इस साधना में आपको सामग्री क्या लेनी है। आपको एक चमेली के तेल का दीपक लेना है, एक पान का पत्ता, लौंग, कपूर, पतासे, पांच प्रकार की मिठाई, पांच अगरबत्ती, इत्र और साथ में कुछ सुगंधित फूल। आपको साधना काले हकीक की माला से करनी है या आप रुद्राक्ष की प्राण प्रतिष्ठित माला से भी साधना कर सकते हैं। दोनों में से जो भी माला प्राण प्रतिष्ठित हो उससे आप साधना करें। वैसे काले हकीक की माला सर्वोत्तम होगी। आप सफेद या लाल रंग के सूती आसन का प्रयोग कर सकते हैं। आपको साधना अमावस्या की रात्रि में करनी है। अगर अमावस्या शनिवार या मंगलवार की हो तो श्रेष्ठतम है, नहीं तो किसी भी अमावस्या को आप ये साधना कर सकते हैं।
आपको साधना में उत्तर मुख होकर के बैठना है। घर के एकांत स्थान का प्रयोग करें। चौकी या पट्टे के ऊपर भानुमति का चित्र लगा लीजिए। चित्र के सामने चमेली के तेल का दीपक प्रज्वलित करना है। दीप प्रज्वलित होने के बाद आपको संकल्प लेना है। संकल्प में अपना नाम, अपना गोत्र, स्थान का नाम बोलना है। अपनी कामना बोलनी है, मतलब कि किस कामना हेतु आप ये साधना कर रहे हैं, या आप ये भी बोल सकते हैं कि सर्व कार्य सिद्धि हेतु मैं ये साधना कर रहा हूं। आप दाहिने हाथ में संकल्प के लिए लिए हुए जल को किसी थाली में या फिर गणेश जी के सम्मुख अर्पित कर दीजिए। अब सामान्य सा पूजन करना है। पंच देवों का, गणपति जी का, गुरुदेव का, कुलदेव, पितरदेव, इन सब का पूजन कीजिए और प्रार्थना कीजिए कि आपकी साधना में सहायक हो, विघ्नों का नाश हो और किसी भी प्रकार की दिक्कत परेशानी आपकी साधना में ना आए। इसके बाद में भानुमति का सामान्य सा पंचोपचार रीति से पूजन कर लीजिए। जब आपका पूजन संपन्न हो जाए तब भैरव जी का पूजन संपन्न कीजिए। उसके बाद रक्षा मंत्र से अपने चारों तरफ रक्षा घेरा खींच लीजिए, क्योंकि ये साधना मूल रूप से उग्र प्रवृत्ति की है। अब सबसे पहले एक माला गणेश मंत्र की, एक माला गुरु मंत्र की जाप करनी है। गणेश मंत्र के लिए ओम गंग गणपति नमो नमः का जप आसानी से आप कर सकते हैं। उसके साथ ही गुरु मंत्र, यदि आपके गुरु नहीं है तो श्रेष्ठतम तो यही रहेगा। गुरु गोरखनाथ के इस मंत्र का ओम गुरु गोरक्षनाथाय नमः, या फिर भगवान शिव के ओम नमः शिवाय मंत्र का, या फिर हमारे गुरुदेव द्वारा दिया गया मंत्र ओम परम तत्वाय नारायणाय गुरुभ्यो नमः का एक माला जाप आप कर सकते हैं। मैं बार बार निवेदन करता हूं और बताता हूं कि अगर गुरु दीक्षा नहीं ली है तो उग्र साधना को करने से परहेज रखना चाहिए। हालांकि इस साधना में बहुत बड़े नुकसान की आशंका नहीं है, परंतु फिर भी यदि आपके गुरु नहीं है तो चूक होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अब आपको आज के मूल मंत्र की ग्यारह माला का जप करना है। मात्र ग्यारह माला जप से ही आपको सिद्धि मिल जाएगी। उसके बाद भी यदि आप मंत्र जाप करते रहेंगे तो यह मंत्र सदा सर्वदा के लिए आपके लिए चैतन्य हो जाएगा। जप के उपरांत में भानुमति को भोग लगाए। उसके बाद में क्षमा प्रार्थना कीजिए और समर्पण कीजिए। मंत्र इस प्रकार है। ओम नमो आदेश गुरु का, जब भानुमति का खुले पिटारा, रोक ना पाए ये जग सारा, जादूगरनी कला दिखाए, मेरा कार्य सिद्ध हो जाए, ना होए तो गुरु गोरखनाथ की दुहाई, इस्माइल योगी की आन, शब्द सांचा पिंड कांचा, फुरो मंत्र ईश्वरी वाचा, मेरे गुरु का शब्द है सांचा। अत्यंत सरल मंत्र है। मंत्र पहले कंठस्थ करना है और उसके बाद ही मंत्र का जप कीजिएगा। अगर आपको इस तरह के वीडियो पसंद आते हैं तो कृपया मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मुझे आपके कमेंट से बहुत अधिक मोटिवेशन मिलता है, जिससे मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो और भी ला सकूंगा। अब तक मेरा साथ देने के लिए आप सबका दिल की गहराई से धन्यवाद।
अगर आज की वीडियो को समझने में आपको कोई भी परेशानी आई हो तो आप मेरे ब्लॉग पर जाकर भी पूरी जानकारी और साथ ही और भी अधिक जानकारी हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्राप्त कर सकते हैं। ब्लॉग का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। इसलिए मैं आपको मंत्रों की शक्ति और इन पर विश्वास करने के विचार के लिए आमंत्रित करता हूं। कहीं ना कहीं हमारी समझ से परे एक शक्ति है जो वास्तविक है। चाहे आप इस प्राचीन अनुष्ठान को शुरू करना चुनें या बस इसे कहानी समझकर आनंद लें, याद रखें, ब्रह्मांड हमेशा सबकी बातें सुनता रहता है। वो हमेशा सच्चे दिल की पुकार का जवाब देने के लिए तैयार रहता है। इस मनमोहक यात्रा में मेरे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। यदि आप भी मेरी तरह प्रकृति के रहस्यों को समझाना पसंद करते हैं तो Manifest TrendSpot को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार तक साधना करते रहें और याद रखें, जो लोग विश्वास करने का साहस करते हैं, ईश्वर हमेशा उनकी पहुंच में है। जय श्री राम।